हलो फ्रेंट्स वागत है आप सबका आपके अपने चैनल में जिसका नाम है एजिटेगनी दोस्तों ये वीडियो उनके लिए है जिनोंने जस्ट पैकेजिंग डिजाइन करना स्टार्ट किया है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही फायदेमान होने वाली जो लोग बेग जब भी आप पैकेजिंग का कोर्स स्टार्ट करेंगे सबसे पहले आपको इस तरह की डाइकट बनाना सिखाये जाएगा जैसे कि आप मेरी कंप्यूटर स्क्रीन पर देख रहे हैं क्यूंकि ये डाइकट बनाना बहुत ही एजी है और इस डाइकट को आप बड़े ही आसान पास ये इस टाइप की डाइकट बनी हुई है तो आप इसको आराम से सीफ रिसाइज भी कर सकते हैं क्यूंकि इस टाइप की जो बाक्स होते हैं वो बहुत सारे प्रोडक्स की पैकेजिंग के काम आते हैं जैसे की साबुन हो गया अगर बत्ती हो गई और भी बहुत सारे प नहीं है अगर आपको Adobe Illustrator की जानकारी है तो अभी जैसा कि आप देख रहे हैं मेरे स्क्रीन पर यह डाइकड बनी हुए अगर आपको इस डाइकड को resize करना है तो इसके बादे में मैं अभी आपको बता देता हूं किस तरह से आप इसको resize कर सकते हैं बड़े ही आसानी से तो अभी हम देख लेते हैं इसका size क्या है तो यहां से हम हमने ले लिया है direct selection tool और यहां से हम इसको select कर लेंगे यह दो राइल्म को और यहां से हम आ जाएं इसका size है 5.5 by 10.1 और यह box square है यह देख सकते हैं 5.5 5.5 5.5 तो यह एक square box है अगर हमारे पास कोई ऐसा box है जिसकी size है 10 by 5 और उसकी height है 15 तो आईए इसको हम resize करके आपको दिखाते हैं तो सबसे पहले इसको हम करेंगे 10 तो हमें यहां से select करना होगा यह देखिए ऐसे हमें select करना है उसके बाद हमें enter करना है और यह है 5.5 तो हमें increase करना होगा 4.5 तो यह हो जाएगा 10 तो यहां पर हम करेंगे minus 4.5 और enter कर देंगे तो अभी हम check करते हैं इसका size यह हो गया है 10 यह आप देख सकते हैं इसकी वीद हो गई है 10 और यहां पर है यह 5.5 तो फ्रेंड्स यह वाला पार्ट जो आप देख रहे हैं यह है बॉक्स के साइड वाला पार्ट और अभी यह है 5.5 और अगर हमें इसको रेड्यूस करना है मालीजी यह 5.5 है इसे हमें करना है 4 तो हम इसको सेलेक्ट करेंगे ऐसे इस तरह से और इंटर करेंगे और यहां से 1.5 और नीचे का जो पाट है उसको करेंगे 0 तो यह हो जाएगा 4 यह देखिए यहां पर यह हो गया 4 और यह हो गया और यह पाट हो गया 10 और अभी इसकी हाइट भी है 10 और अगर हमें इसकी हाइट बढ़ानी है या फिर कम करनी है वो भी हम यहां से सेलेक्ट करेंगे ऐसे इस तरह से और इंटर करेंगे मान लेजिए अभी इस बॉक्स की हाइट को हमें करनी है 15 सेंटिमेटर तो हम यहां से 5 सेंटिमेटर इंक्रेस करेंगे तो यहां पर हम प्रेस करेंगे 5 और यहां से OK कर देंगे तो यह हो गया 15, यह देखिए, यह हो गया 10 by 15, अभी एक साइट का हमारे यह complete हो गया, इसी तरह से दूसरे साइट को भी हमें complete करना है, तो हम यहाँ पर दूसरे साइट को भी कर लेंगे 10, यह देखिए, यह है 5.5, तो हम यहाँ से select करेंगे इस तरह से, direct selection tool से, और उसके बा एंगे 4.5 और नीचे वाला पार्ट 0 तो यह हमारा हो गया 10 और इस पार्ट को हमें करना है 4 तो यहां से हम सेलेक्ट करेंगे यह पार्ट ऐसे डारेक्ट सेलेक्ट टूल से और यहां से हमें करना है माइनिस 1.5 और नीचे के पार्ट में 0 तो यह हमारा हो गया 4 और एक बात आपको हमेशा ज्यादक नहीं होगी कि यह जो बॉक्स का उपर वाला पार्ट होता है जहां से हम अपने बॉक्स को बन करते हैं वो पार्ट और यह साइड वाला पार्ट हमेशा सेम होता है साइज इसका यह देखिए इसका साइज है 4 तो इसका भी साइज होना चाहिए 4 अभी यह ज्यादा है अभी इसको भी हम 1.5 कम करेंगे तो हम यहां से डारेक्ट सेलेक्शन टूल से सेलेक्ट करेंगे इंटर करेंगे यहां पर 0 करेंगे और नीचे 1.5 तो अभी ये part हमारा 4 और ये भी part हमारा 4 होना चाहिए. ये हमारा हो गया perfect इसी तरह से नीचे वाले part को भी select करेंगे ऐसे और enter करेंगे. यहाँ पर हमें करना होगा minus 1.5 तो ये 0 और minus 1.5 और फिर हम enter कर देंगे. तो ये हमारा हो गया 4. तो इस तरह से ये box resize हो करके complete हो गया है, बिल्कुल perfect. अभी हम इसमें लगा लेते हैं crop mark. अबजेक्ट में आएंगे और यहाँ से create three marks ये हमने लगा लिया है. और यहाँ पर इस mark के पर हम करेंगे double click. ये देखिए. तो ये हमारा box बन करके ready हो गया है. अभी मैं आपको बताता हूँ starting से कि इस box को किस तरह से create करते हैं start to end. तो देखते रहे ये video. इसको हम हटाते हैं और इसी को एक copy कर लेते हैं और इसको यहाँ से हटा देते हैं. तो हमारे box का size है अभी 10 by 15 by 4 तो अभी हम एक rect angle लेंगे और यहाँ पर click करेंगे 10 और height 15 और enter कर देंगे. और इसको हम color ले लेंगे z यह वाला उसके बाद यहाँ पर हम लगा लेंगे glue lab तो इसको हम यहाँ से कर लेते हैं 1.8 cm और यहाँ से साइड वाला पार्ट हम लेंगे और साइड वाला पार्ट हमारा था 4 cm तो यहाँ से हम करते हैं 4 और अभी हमें इसको करना होगा copy तो हमने इसको यहाँ से copy तर लिया है और इस पार्ट को थोड़ा थोड़ा नीचे जुकाना होगा तो हम यहाँ से select करेंगे direct selection tool से enter करेंगे और यहाँ से 0 इसको 1 cm नीचे कर देते हैं इसे तरह से इस पार्ट को हमें 1 cm उपर करना है तो यहाँ से हम करेंगे select enter 0 और यहाँ पर हमें करना होगा minus 1 यह देखिए यह हो गया perfect इसी तरह से अभी हमें उपर का पार्ट बनाना है तो इसको हम select करेंगे और इसको 90 डिग्री पर rotate करेंगे ऐसे उसके बाद यहां से हम इसको मिला कर इस line से हम इसको यहां से मिला देंगे और इस पार्ट को हम यहां से मिला देंगे और अभी हमें एक फ्लैप और बनाना है तो हम इसको यहां से copy करेंगे और यह हम आएंगे और यहां पर हम कर लेते हैं 2 cm और इसके बाद इससे हमें करना है round curve करना है तो हम इसको कर लेते हैं curve और इस पार्ट को हम यहां से करते हैं cut control x और control f करते हैं उसके बाद यह आप देखें यहां पर यह ऐसा बना हुआ है तो यहां पर यह है तो यह है 0.7 तो हम यहां से कर लेते हैं 0.7 और इसको हम थोड़ा अंदर करते हैं इसको भी हम यहां से लगा लेते हैं इस पार्ट में और यह देखें यहां पर एक cut और लगा हुआ है और इसकी height है और और इसकी height यहां से हम देख सकते हैं कि तो मिल्ली की height है 2 mm की तो यहां से हम इसको लगा लेते हैं 2 mm तो यहां से हम लगा लेते हैं 2 mm इसको ऐसे खीच कर और यहां से कर देते हैं पॉइंट को यह हो गया अभी इस सेम हमें कॉपी करके दूसरे साइड में लगा लेंगे कॉपी, Alt और Shift की मदब से हमने कॉपी किया है और इसको यहां पर लगा लिया है उसे के साथ इस लाइन को इस लाइन के सेंटर में करना है तो इस लाइन को और इस लाइन को हमने कर लिया है सेलेक्ट और इसके सेंटर में करना है तो इस पर एक बार और हम क्लिक करेंगे यह है उसके बार यहां से सेंटर हो गया अब इसको हम इससे मिला रहेंगे यह लेगे और इस पार्ट को एक मिली हम थोड़ा अंदर करेंगे तो माइनेस पॉइंट वन यह हो गया पर्फेर्ट इसी तरह से अभी आप देख रहे हैं यह वाला जो पार्ट है यह है इसकी हाइट है 3 cm तो हम इसको ले लेते हैं यहां से और इसको हम करेंगे इसको हम कर लेते हैं 3 यह होगे 3 cm और इस लाइन को यह नीचे वाली लाइन से हम मिला लेंगे अभी मैंने किया है कंट्रोल वाई तो हमने यहां से मिला लेंगे और इस बाक्स को अगर हम चाहे तो ऐसा जैसा आपको दिखना है सीधा ऐसा भी रख सकते हैं और यहां फिर हम थोड़ा से इसको यहां से अंदर भी कर सकते हैं इसमें कोई दिक्कत नहीं है आप जैसा चाहें वैसा बना सकते हैं इसमें फोल्डिंग में कोई दिक्कत नहीं आती है तो अभी हमारा बॉक्स जैसा बना हुआ है वैसा ही हम बना लेते हैं यहाँ पर एक एंकर पॉइंट एड़ करेंगे यहाँ पर और इसको हम थोड़ा अंदर करेंगे पॉइंट फाइफ और इसके बाद यह पार्ट हम कॉपी करेंगे यहाँ से और यहाँ पर भी हमें लगाना है पॉइंट सेवन इसको हम रोटेट करते हैं और यहाँ से मिला लेते हैं और अपर अधिम करता हूं अईकर पॉइंट यहां पर और एक पॉइंट हे यहां पर मता сп tend हैं कि अब इस्जलेक्ट करते इस तरह से इसको भी हम माइनस पन कर दें जिसकेस करें तो हम इसको minus point 5 कर देते हैं यह होगा अब इसको थोड़ा नीचे उतार कर इसको थोड़ा सा अंदर कर देते हैं कि वो देखने में थोड़ा अच्छा लगे इसमें कोई दिक्कत ने बस ये part ये line जो है यहां से जो इसको मैंने अंदर किया है ये line और ये line सेम होना चाहिए क् इसके अंदर आकर lock होता है तो ये भी हमारा हो गया है अभी इसको हम एक मिल्ली अंदर करेंगे यहां से minus point 1 इस तरह से और हमेशा ये वाला part एक मिल्ली अंदर होता है इसको भी हम minus point 1 कर देते हैं अभी हम इसको यहां से मिलाते हैं और इसको करते हैं reflect और इसको हम सेंटर हैं कर लेते हैं इसके और इसे हम एक मिली अंदर करेंगे यहां से मॉइनस प्रश्व यह हो गया तो यह पार्ट अभी हमारे कमिलीट हो गया है अभी हम इस लाइन को कर लेते हैं पूट वाली और अब यहांगा लाइन को भी करते हैं उसके बाद नीचे वाला पार्ट सेम है यह आप देख सकते हैं यह पार्ट सेम हिए उसके बाद हम इसको कॉपी करके यहां पर लगा देगे तो अभी हम इसको करते हैं Ctrl X फिर उसके बाद Ctrl F और यहाँ पर डबल लाइन है तो एक लाइन हम यहाँ से खटा रहते हैं उसके बाद सेलेक्ट करके यहाँ से कर दिया ग्रीन यह भी फोल्डिंग वाली लाइन है इसको भी हम Ctrl X करेंगे और इसे भी हम कर लिए ग्रीन यह भी हम आज लाइन फोल्डिंग वाली है इसको भी हम Ctrl X करते हैं और इसे भी हम यहाँ से कर लेते हैं ग्रीन अभी यह दोनो जो पार्ट है यह हमें लगाना है यहाँ पर और इसको यहां से रिफ्लेक्ट कर लेंगे यह देखी इसको हमें reflect करना होगा ऐसे और इसको भी हमें reflect करना होगा ऐसे और इसके बाद इन दोनों को select करना है, select करके यहां से मिला देना है यह इसका बस है तो इसके बाद इस पार्ट को हम copy करेंगे पूरा और इसको यहां पर लेकर करेंगे और इसको हम rotate करेंगे ऐसे और इसको यहां पर लगा देंगे center अभी यह line हमें करने एक green यह fold वाली है और इसको अटा दे लेना है वह एक ही line थी तो उसको नहीं अटाना हम आसे और इसको हमें कर लेना है green और इन दो line को भी यहां से control x करके इसको भी कर लेना है green और अभी हम सारे box को करेंगे select उसके बाद कर लेंगे control g यानि की group यह आप देख सकते हैं same to same यह box बन करके ready हो गया है दोस्तों यह वीडियो उनके लिए थी जिनों ने अभी packaging design का काम सीखना इस टार्ट किया है यह वीडियो उनके लिए बहुत ही useful होने वाली है जो इस काम में अभी वेगना रहे उमेर करता हूं दोस्तों कि आपको समझ में आ गया होगा और यह वीडियो आपको अच्छे लगी होगी ऐसी ही मेरी और भी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत बूलिएगा इसी तरह कि बहुत सारी वीडियो मेरे इस चैनल पर अवलेबल है आप जाकर मेरे चैनल को चेक कर सकते हैं और आपको आपके पसंद की वीडियो मिल जाएंगे तो वीडियो दे है